बीजेपी नेताओं के द्वारा विधान सभा मार्च के दौरान कानून व्यवस्ता ध्वस्त करने को लेकर के 63 लोगों के उपर प्रात्मी की दर्ज कर ली गई है। बीजेपी के द्वारा विधान सभा का घेराओ करने के लिए पैदल मार्च किया गया। अधिक लोगों को अधिक लोगों को अग्यात लोगों को भी इसमें जोड़ा गया इस प्रात्मी की में जोड़ा गया है। बताते हैं कि नितिस सरकार के खिलाब उनके विधी व्यवेवस्ता के खिलाब मेंगाई के खिलाब सिक्षक अब्यारतियों के मुद्दों के पक्ष में 10 लाग नौकरी को लेकर के तमाम मुद्दों को लेकर के बिहार बीजेपी के द्वारा बिधान सभा का घेराओ करने के लिए बिधान सभा के लिए निकले हुए थे तमाम कारेकरता और नेता गांधी वैदान से चल करके वो विधान सवा की तरफ बढ़ रहे थे डाग बंगला चौराय पे पुलिस के द्वारा उनको रोकने का प्रयास किया गया लेकिन बताया जा रहा है कि WJP के कारेकरतां के हान्त में मिर्ची का पौडर था उन लोगों ने पैक्निट रखा हुआ था और पुलिस करमियों के उपर उन लोगों ने मिर्ची का पौडर जोकना शुरू किया पुलिस भड़त गई उनको रोकने का प्रयास किया गया हलका बल प्रयोग करने का कोसिस किया गया लेकिन बीजेपी के कारेकरता जो थे बेहद उग्र थे जो सो खरोस में थे वो हंगामा शुरू कर दिये और इसी हंगामे में नामजद किया गया है अग्यात लोगों को लेकिन बताया जा रहा है कि नेता प्रत्पक बीजे कुमार सीन हां और बिहार बीजेपी के प्रतेश अद्यक समराठ चौदरी को छोड़ करके बाकी तमाम नेताओं को इसमें नामजद कर दिया गया है सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें